गोदी मीडिया हाय हाय और अखबार और न्यूज़ चैनल को बहिष्कार करो। ये जो बैनर आप देख रहे हैं ये हिंदपीढ़ी में लगा हुआ है, जहाँ नो एंट्री का बोर्ड भी लगा हुआ है। यह वही हिंदपीढ़ी का इलाका है जहाँ रांची के जितने भी केस पाए गए हैं वो टोटल इसी हिंदपीढ़ी के इलाके से पाए गए हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा इन लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं, जिसका ये परिणाम है कि अभी तक इसी इलाके से आए हैं। आपको नज़ारा दिखाएंगे कि ये जो एंट्री पॉइंट है हिंदपीढ़ी का, ऐसे ऐसे जितने भी एंट्री पॉइंट हैं सभी एंट्री पॉइंट को प्रशासन ने बंद कर दिया है और सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कि वायरस का फैलाव जो है, संक्रमण का फैलाव जो है यहाँ के अलावे कहीं दूसरे जगह ना फैले। लेकिन हर गेट पे आपको ऐसे ही लोगों की भीड़ नज़र आएगी, हुजूम नज़र आएगी। ये तो खैर सामान लेने के लिए लाइन में खड़े हैं, समझ में आता है, लेकिन आपको और अंदर का नज़ारा दिखाएंगे कि और अंदर भी देखिए कि किस तरह से लोग एकजुट खड़े हैं और झुंड में खड़े हैं, सोशल डिस्टेंस की बिल्कुल धज्जी उड़ा रहे हैं। और शायद यही कारण है कि जो वायरस का फैलाव रोकने की प्रशासन की तरफ से कोशिश की जा रही है वो कोशिश सफल नहीं हो रही है। यहाँ स्पष्ट तौर पे जो हिंदपीढ़ी का इलाका है उसको धारा 144 लगाया गया है और हर बहत्तर घंटे में जैसे यहाँ केस पाए जा रहे हैं उसके अनुसार निर्णय लिया जा रहा है और बंद किया जा रहा है। तो कर्फ्यू भी प्रशासन की तरफ से लगाया गया है, बोर्ड भी लगाया गया है कि ये कोरोना प्रभावित क्षेत्र है, यहाँ प्रवेश निषेध है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग यहाँ के जो अंदर के लोग हैं वो मान नहीं रहे हैं। आपको बता दें कि आखिर ये जो बोर्ड लगाया गया है कि मीडिया का बहिष्कार जो किया गया है, न्यूज़ चैनल अखबार का बहिष्कार किया गया, उसका कारण क्या है। सबसे पहले हम आपको कारण ये बताएंगे कि जो लगातार यहाँ मेडिकल की टीम जा रही है, प्रशासन की टीम जा रही है, उसका जब स्थानीय कुछ लोग जो हैं वो विरोध कर रहे हैं तो वो खबरें अखबार में या चैनल में प्रसारित हो रही है। क्योंकि जिस तरह से इन्होंने एम्बुलेंस पे हमला किया और कई अन्य स्वास्थ्यकर्मियों पे हमला किया, वो खबरें लगातार दिखाई जा रही थी, जिसको लेकर इन्हें तकलीफ है कि वो खबरें क्यों प्रसारित हो रही है और इसी कारण से मीडिया के ये खिलाफ हो गए हैं। अब आप देखिएगा यही कारण से जो तमाम बोर्ड हैं वो लगाए गए हैं, लेकिन हम आपको ये नज़ारा दिखाएंगे कि आखिर जब सोशल डिस्टेंस की धज्जी उड़ाई जा रही है तो मीडिया में खबरें क्यों नहीं प्रसारित की जाएगी, क्यों रांची वासी अपने जान देने दे देंगे सिर्फ एक कॉलोनी के चलते। तो आप देख सकते हैं कि जो मीडिया में खबरें दिखाई जा रही है वो खबरों में कितना दम है और कितनी सच्चाई है, ये विजुअल देखकर आप नज़ारा जो है अंदाज़ लगा सकते हैं। साथ ही साथ हम आपको ये भी दिखाना चाहेंगे कि जो लोग इस इलाके के पॉजिटिव पाए गए हैं उनको भी कई बार आग्रह किया गया था और जो बाकी लोग हैं उनको भी आग्रह किया जा रहा है लगातार कि आपके घर प्रशासन हर तरह की सुविधा मुहैया कराएगी, राशन से लेके जितने ज़रूरत के सामान हैं वो उपलब्ध कराए जाएंगे।
आप घरों में ही रहे ताकि जो कोरोना वायरस का संक्रमण है वो दूसरे में नहीं फैले। लेकिन उसके बावजूद भी जो इस इलाके के लोग हैं वो मानने को तैयार नहीं हैं। प्रशासन की भी बातों की अनदेखी कर रहे हैं और राज्य सरकार ने भी जो अपील की है, केंद्र सरकार ने जो अपील की है, उसको भी धज्जी उड़ा रहे हैं। तो जब तक सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया जाएगा तब तक कोरोना के जंग से लड़ाई जीती नहीं जा सकती है। तो ऐसे में चाहे हिंदपीढ़ी का इलाका हो या रांची का कहीं का भी इलाका हो, सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखना जरूरी है, तभी हम इस कोरोना रूपी दानों पे जंग, जो इसके साथ जंग है उसको जीत सकते हैं।